नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम समास के कितने प्रकार हैं, समास क्या है और समास कितने प्रकार के होते हैं, इन सभी का इस वीडियो में हम विस्तृत जानकारी देखेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, यहाँ पे देखा दे रखा है, दो या दो से अधिक शब्दों के योग से शब्द निर्माण की रीति को समास कहते हैं। क्या कहते हैं? जब दो या दो से अधिक शब्दों के योग से शब्द निर्माण की रीति को समास कहते हैं। समास द्वारा शब्द रचना होती है। अनेक पद मिलकर जब एक पद बन जाते हैं तो वह समास कहलाता है। जैसे समास का अर्थ है संक्षेप करना। जब दो या दो शब्दों को मिलाते हैं तो दोनों के बीच का संबंध सूचक शब्द लुप्त हो जाता है। इस प्रकार अनेक शब्दों के लिए एक समस्त पद बना लिया जाता है, इसे ही समास कहते हैं। कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक अर्थ प्रकट करना समास का प्रमुख लक्ष्य है। समासों के परंपरागत छह भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं समास के? तो समास के छह भेद होते हैं। तो हम जानेंगे पहला भेद है, पहला भेद है द्वंद्व समास, यानी कि द्वंद्व समास किसे कहते हैं और उसके कुछ उदाहरण हम देखेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है, जिस समाज में पूर्व पद और उत्तर पद, पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान हो, जिस समाज में समास में पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान हो, अर्थात अर्थ की दृष्टि से दोनों का स्वतंत्र अस्तित्व हो और उनके मध्य संयोजक शब्द का लोप हो, तो वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है द्वंद्व समास। जैसे यहाँ पे लिखा है माता पिता, क्या लिखा है? माता पिता। तो यहाँ पे इसका जैसे हम देखेंगे माता और पिता, तो यहाँ पे और का क्या कर दिया? और का लोप कर दिया और माता पिता हो गया। जैसे राम कृष्ण, राम और कृष्ण, भाई बहन, भाई और बहन, पाप पुण्य, पाप और पुण्य, सुख दुख। तो यहाँ पे क्या हो गया? सुख और दुख। इस प्रकार यानी कि जिस समास में पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान हो, अर्थात अर्थ की दृष्टि से दोनों का स्वतंत्र अस्तित्व हो और उनके मध्य संयोजक शब्द का लोप हो, तो उस समास को द्वंद्व समास कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे द्विगु समास।
तो हम यहाँ पे देखेंगे द्विगु समास। तो जिस समास में पूर्व पद संख्यावाचक हो, आप इसको ध्यान से देखना, जिस समास में पूर्व पद संख्यावाचक हो द्विगु समास कहलाता है। यानी कि जिस भी समास में संख्यावाचक शब्द आ गया पूर्व वाला, तो ये वो समास क्या कहलाएगा? द्विगु समास कहलाएगा। जिसे नवरत्न यानी नौ रत्नों का समूह, सप्तद्वीप यानी सात द्वीपों का समूह, त्रिभुवन यानी तीनों भुवनों का समूह, सत मंजिल यानी सात मंजिल मंजिलों का समूह। जिस समास में, जिस समास का पूर्व पद संख्यावाचक हो उस समास को हम क्या कहेंगे? उस समास को द्विगु समास कहेंगे। कहेंगे। तीसरा है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास जिस समास में, जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो, जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो तत्पुरुष समास कहलाता है, यानी वह तत्पुरुष समास कहलाता है। जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो वह समास तत्पुरुष समास कहलाता है। जिसे हम देखेंगे दोनों पदों के बीच परसर्ग का लोप रहता है। जिसे परसर्ग का लोप के आधार पर तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। इसके कितने भेद भेद होते हैं? तो तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं लोप के आधार पर। तो इसमें हम देखेंगे कर्म तत्पुरुष, तो यहाँ पे लोप किसका हो जाता है? जैसे कर्म तत्पुरुष, तो यहाँ पे होता है को का लोप। किसका लोप होता है? को का लोप। जैसे यहाँ पे देखा हमने मतदाता यानी मत को देने वाला, मतदाता यानी मत को देने वाला, तो यहाँ पे लोप किसका हुआ? तो यहाँ पे लोप हुआ को का। फिर है गिरह कट, गिरह कट यानी गिरह को काटने वाला, क्या हो गया? गिरह कट यानी गिरह को काटने वाला। यहाँ पर भी किसका लोप हो गया? तो को का लोप हो गया। फिर है कमल नयन, कमल नयन यानी कमल के समान नयन, यहाँ पे भी लोप हो गया किसका? के का यहाँ पर लोप हो गया। तो इसको हम क्या कहेंगे? तो इस, ये हो जाएगा कर्म तत्पुरुष समास। अगला हम देखेंगे अगला है ख वाला है करण तत्पुरुष, जहाँ करण कारण चिन्ह से का का लोप हो, यानी कि जहाँ करण कारण चिन्ह से क का लोप हो, जैसे यहाँ पे लिखा है जन्मजात, यानी जन्म से उत्पन्न, जन्मजात मतलब जन्म से उत्पन्न, तो यहाँ पे किसका लोप हो रहा है, तो यहाँ पे हो रहा है से का लोप। फिर ये मुंह मांगा, यानी मुंह से मांगा, तो यहाँ पे कारण का कारण चिन्ह से का का लोप यानी यहाँ पे लोप हो रहा है। फिर एक गुणहीन यानी गुणों से हीन। नेक्स्ट है संप्रदान तत्पुरुष, यानी कि जहाँ संप्रदान कारक चिन्ह के लिए का का लोप हो, जैसे हथकड़ी यानी हाथ के लिए कड़ी, हथकड़ी यानी हाथ के लिए कड़ी। यहाँ पे लिखा है सत्याग्रह यानी सत्य के लिए आग्रह। युद्ध भूमि यानी युद्ध के लिए भूमि। इस प्रकार ये संप्रदान तत्पुरुष होगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है यहाँ पर दे रखा है घ अपादान तत्पुरुष ने अपादान तत्पुरुष, जहाँ अपादान कारक चिन्ह से पृथक होने में का लोप हो, जैसे धनहीन यानी धन से हीन, धनहीन यानी धन से हीन। यहाँ पर किसका लोप हो रहा है, तो यहाँ पर से का लोप हो रहा है। भयभीत यानी भय से भीत, यहाँ पर भी से का। फिर जनांध सॉरी जन्मांध यानी जन्म से अंधा। ऐसा कैसा अगला वाला देखेंगे संबंध तत्पुरुष यानी जहाँ संबंध कारक चिन्ह का का के की का लोप हो, जैसे यहाँ पर का के और की का अगर लोप होता है तो वो संबंध तत्पुरुष कहलाता है। तो हम देखेंगे इसमें प्रेम सागर यानी प्रेम का सागर, यहाँ पे भी किसका लोप है, प्रेम का सागर। दिनचर्या यानी दिन का चर्या। भारत रत्न यानी भारत का रत्न। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है च अधिकरण तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष यानी जहाँ अधिकरण कारक में पर का लोप हो, यानी कि जहाँ अधिकरण कारण में पर का लोप हो, जैसे नीति निपुण, नीति निपुण यानी नीति में निपुण में या पर का लोप हो। आत्मविश्वास तो आत्मा पर विश्वास। घुड़सवार यानी घोड़े पर सवार। इस प्रकार हम अगला वाला देखेंगे।
अगला वाला हो जाएगा कर्मधारय समास। यानी कर्मधारय समास ये चौथा वाला है। जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य हो, कर्मधारय समास कहलाता है। यानी कि इसको हम अच्छे से देखेंगे। जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य हो तो वो कर्मधारय समास कहलाता है। इसमें भी उत्तर पद प्रधान होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है काली मिर्च, यानी काली मिर्च, तो यहाँ पर उत्तर पद, पद देखेंगे तो मिर्च, तो यहाँ पर भी इसका काली है मिर्च। नील कमल यानी नीला है कमल। पीताम्बर यानी पीला है अंबर। चंद्रमुखी यानी चंद्र के समान मुखी। सतगुण यानी सद है गुण, तो वो कौन सा समास हो जाएगा? तो हो जाएगा कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य हो, ये हमको ध्यान रखना है। अगला देखेंगे अव्ययभाव समास, यानी कि जिस समास में पूर्व पद अवयव तथा प्रधान हो अव्ययभाव समास कहलाता है। यानी कि यह वाक्य में क्रिया विशेषण का कार्य करता है। यानी जिस समास में पूर्व पद अवयव तथा प्रधान हो, अवयव तथा प्रधान हो, अवयव भाव समास कहलाता है। जैसे यथा स्थान, यथा स्थान यानी स्थान के अनुसार, आजीवन, आजीवन यानी कि इसमें अवयव आ रहा है आ और इधर आ रहा है जीवन, इसमें यथा अवयव था और इसमें आ है, तो यहाँ आजीवन हो गया जीवन भर। प्रतिदिन, तो यहाँ पे प्रति क्या हो गया, प्रति एक अवयव हो गया और प्रधान हो गया। प्रत्येक दिन, यथा संभव, यथा संभव यानी समय के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है सिक्स वाला है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास यानी जिस समास में दोनों पद पदों के माध्यम से एक विशेष तीसरे का अर्थ का बोध होता है वह बहुव्रीहि समास कहलाता है। यानी जिस समास में दोनों पदों के माध्यम से एक विशेष यानी तीसरे अर्थ का बोध होता है वह बहुव्रीहि समास कहलाता है। इसे इसका देखेंगे हम महात्मा यानी महान आत्मा है जिसकी, अर्थात ऊंची आत्मा वाला। नीलकंठ, नीलकंठ यानी नीलाकंठ है जिसका, नीलाकंठ है जिनका अर्थात शिव जी। इन्हें किसके बारे में बता रहा है वो? नीलाकंठ। नीलाकंठ किसका है? यानी शिव जी का। फिर है लंबोदर, यानी कि यहाँ पर दोनों पद के माध्यम से तीसरे के बारे में बताया जा रहा है। लंबोदर यानी लंबा उदर है जिनका, अर्थात गणेश जी। गिरधर, गिरी को धारण करने वाला, अर्थात श्री कृष्ण। मक्खी चूस यानी कि बहुत कंजूस व्यक्ति। जैसे कि अभी हमने पढ़े समास के बारे में पढ़ा, तो हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर दे रखे हैं तो उनको उनका रिवीजन करेंगे। जैसे दिए गए शब्दों को प्रयुक्त सही समास चुनिए। जैसे यहाँ पे दे रखा है हाथों हाथ, हाथों हाथ, तो ये कौन सा समास हो जाएगा? तो इसका दे रखा है ए अव्ययीभाव समास, बी तत्पुरुष समास, सी द्वंद्व समास और डी द्विगु समास। हाथों हाथ कौन सा समास हो जाएगा? तो इसका आंसर बताना है आपको। तो इसका आंसर हो जाएगा अव्ययीभाव समास। कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट यहाँ पर पीताम्बर, तो कौन सा समास हो जाएगा? पीताम्बर तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास या द्विगु समास। तो पीताम्बर जो है वो कौन सा समास हो जाएगा? तो ये आपको बताना है। तो कौन सा समास हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि समास। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन है तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास है, इसका ए दे रखा है शताब्दी, बी दे रखा है चौमासा, सी दे रखा है भाई बहन और डी दे रखा है पद प्राप्त। तो इसका क्या हो जाएगा? थ्री का, तो इसका हो जाएगा पद प्राप्त। क्या हो जाएगा? पद प्राप्त। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर का देखेंगे हम, तो यहाँ पे दे रखा है दस है आनन जिसके दशानन यानी रावण में कौन सा समास है? रावण में कौन सा समास है? तो यहाँ पे दे रखा है ए बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास। तो रावण में यानी दशानन में कौन सा समास है? तो इसका आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि समास। क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट है चरण कमल में प्रयुक्त समास। चरण कमल में प्रयुक्त समास, तो कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास या द्वंद्व समास। तो कौन सा समास है? तो इसका आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास। चरण कमल में कर्मधारय समास है। नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है घुड़सवार। घुड़सवार में कौन सा समास है? द्विगु समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास। तो घुड़सवार में कौन सा समास है? तो आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है सेवन नंबर का, इसमें इनमें से अव्ययीभाव समास कौन सा है? ए दे रखा है नवरत्न, बी दे रखा है नीति निपुण, सी दे रखा है जन्मजात और डी दे रखा है प्रतिदिन। यानी इनमें से अव्ययीभाव समास कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिदिन अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है एट नंबर का देखेंगे, संबंध तत्पुरुष में किस कारक चिन्ह का लोप होता है? संबंध तत्-, तत्पुरुष में किस कारक चिन्ह का लोप होता है? ए का का, बी से से, सी के लिए और डी को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा का का लोप होता है। नेक्स्ट है मक्खी चूस शब्द में कौन सा समास है? मक्खी चूस शब्द में कौन सा समास है? ए बहुव्रीहि समास, बी कर्मधारय समास, सी अव्ययीभाव समास और डी द्विगु समास। तो कौन सा समास है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर का है, गर्भ शून्य शब्द में समास है। गर्भ शून्य शब्द में समास है। ए कर्म तत्पुरुष समास, बी करण तत्पुरुष समास, सी संप्रदान तत्पुरुष समास और डी अपादान तत्पुरुष समास। तो कौन सा है? तो इसमें आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नवरत्न शब्द में कौन सा समास है? नवरत्न शब्द में कौन सा समास है? ए तत्पुरुष समास, बी कर्मधारय, सी द्विगु और डी द्वंद्व। तो कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा द्विगु समास। नेक्स्ट देखेंगे, ट्वेल्व नंबर है, चौराहा में समास है। चौराहा में समास है। ए कर्मधारय समास, बी बी तत्पुरुष समास, सी द्वंद्व समास और डी द्विगु समास। तो कौन सा समास है चौराहा शब्द में? तो इसका आंसर हो जाएगा द्विगु समास। नेक्स्ट है, रसगुल्ला में कौन सा समास है? ए तत्पुरुष समास, बी बहुव्रीहि समास, सी अव्ययीभाव समास और डी द्विगु समास। तो इसका आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है फोर्टीन, अधिकरण तत्पुरुष में पहला पद प्रधान होता है, दूसरा पद प्रधान होता है, सी दोनों पद प्रधान होते हैं, डी प्रथम एवं तृतीय पद प्रधान होता है। यानी अधिकरण तत्पुरुष में कौन सा पद प्रधान होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा पद प्रधान होता है। इसका आंसर हो जाएगा बी, दूसरा पद प्रधान होता है। नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है फिफ्टीन, राजपुत्र में कौन सा समास है? राजपुत्र यानी राजा का पुत्र, तो ए बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। इसका आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देखेंगे सिक्सटीन, शताब्दी में समास है। शताब्दी में कौन सा समास है? ए तत्द्वंद्व समास, बी द्विगु समास, सी कर्मधारय समास और डी तत्पुरुष समास। तो इसका आंसर हो जाएगा बी द्विगु समास। नेक्स्ट है अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। अव्ययीभाव समास का उदाहरण है लवकुश, बी भरपेट, सी त्रिभुवन और डी छत्रधारी। तो इसका क्या उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी भरपेट।